हाई फ्रेंड्स वेलकम बैक टू मैं चैनल मैं हूँ हारेस और मैं चैनल का नाम है अनमोल हिंदी दोस्तो आज का वीडियो उन लोगों के लिए बेहदी खास होने वाला है जो अपने मोटापे के कारण हमेशा परिशान रहते हैं या अपने मोटापे के कारण लोगों के हास्य का कारण बनते हैं दोस्तो ऐसे ही लोगों को ध्यान में रखते हुए मैं आज आपके साथ बहुत ही कारगर और दमदार पोड़क्ट शेर करने वाला हूँ जो 100% मोटापे को कम करता है और बहुत सी सारीरिक और सौंदरी समस्याओ का भी समाधान करता है तो बिना देरी किये इस वीडियो को अभी से like करदीजिए और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो अभी से हमारे चैनल को subscribe कर दीजिए साथ में बेल आइकन दबाना ना भूले जिसे की लेटेस वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलती रहेगी दोस्तो आज हम बात करेंगे एपल साइडर विनेगर की तो दोस्तो एपल साइडर विनेगर ये मोटापे को कम करने में बहुती साहयक होता है वेट रिडेक्शन में एपल साइडर विनेगर के उपर बहुत सारी स्टडिज करी गई है और उसे वेट रिडेक्शन में बहुती फाइदे मन पाया गया है अब सवाल ये आता है कि ये बेली फेट क्यों आता है और बेली फेट जब आ जाता है तो ये apple cider vinegar किस तरह से उस belly fat को कम करने में हमारी मदद करता है दोस्तो belly fat इसलिए आता है क्योंकि जब हम uncontrolled तरीके से sugar या high carbohydrate या low quality carbohydrate foods खाते हैं तो ये सारा sugar जो है हमारे blood stream में आ जाता है और pancreas करके जो argon है वो try करता है कि insulin produce करें insulin एक hormone होता है जो pancreas produce करता है तो उस insulin के थूरू body try करती है कि इस glucose को body के cells में observe कर लिया जाए लेकिन जब हम बहुत लंबे वक्त तक इस तरीके से sugar पोड़क्ट जैसी की Coca-Cola, Pepsi, Burger, Sandwich, Pizza इन सब चीजों का ज़्यादा सेवन करते है तो हमारे body में sugar का level high रहता है और एक ऐसे ही situation आ जाती है जब insulin जो है उसकी effectiveness कम हो जाती है यानि insulin जो की body को help करता है sugar को observe करने में तो वो effective होना कम कर देता है उसकी वज़ा से ये sugar ठीक से हमारे body में observe नहीं होती है और ये जो insulin है और ये जो हमारा liver होता है ये क्या करता है ये sugar को fat बना देता है और ये जो fat है ये हमारे body की belly में deposit होता रहता है वही मैं apple cider vinegar की बात करूँ तो इसका सबसे बड़ा ingredients होता है acetic acid ये सुनने में तो वैसे एक acid होता है जिसका की pH या जिसकी की acetic level same होती है हमारे stomach के acetic level के लेकिन इसका जो असर होता है वो बहुत अलग तरीके से होता है इसका असर बहुत तरीके से होता है लेकिन जो कुछ फाइदे है weight reduction में इसके वो फाइदे कुछ इस पकार से है ये pencreas को activate करता है और उसको ज्यादा effective तरीके से काम करवाता है दूसरा जो है ये हमारे body में digestion को improve करता है एक बार जब digestion ठीक होता है तो चाहे फिर वो sugar हो चाहे फिर वो protein हो चाहे कुछ भी हो वो body में ठीक से digest होके ठीक से absorb होना सुरू हो जाता है दोस्तों ये acetic होता है nature में तो ये हमारे body में pH level को balance करता है एक बार जब body का pH level जब balance में आ जाता है तो उसके बहुत ज़्यादा फाइदे होते हैं और उसका एक बड़ा फाइदा ये है कि potassium नाम का एक अच्छा mineral होता है body में तो potassium का जो हमारे body में loss हो रहा होता है बताया digestion अच्छा हो जाता है pH balance हो जाता है उन सबकी वज़े से potassium अच्छे से काम करने लगता है body में जब potassium अच्छे से काम करता है तो insulin level body का कम हो जाता है जब insulin level कम होता है body का तो body वापिस sugar को अच्छे से absorb करने लगती है दोस्तो अगर आप वाकई में weight loss चाते हैं तो पूराने तरीके से sugar, coke, sandwich ये सब खा रहे हैं तो इनको आप धीरे धीरे कम करते जाएंगे तो weight में 100% फाइदा होगा दोस्तो apple cider vinegar का स्रिप weight loss में ही नहीं काफी दूसरी चीज़ों में भी फाइदा होता है जैसे drink की activity बढ़ जाती है, body का energy level बढ़ जाता है, blood pressure ठीक हो जाता है, cholesterol की problem ठीक हो जाती है और भी इसके बहुत सारे फाइदे हैं जो मैं आगे भी आपको वीडियो में बताता रहूंगा दोस्तो apple cider vinegar के इस्तमाल से body जादा fat belly पर deposit नहीं करती belly पर जो fat deposit कर रही होती है, body जो high insulin की वज़े से deposit कर रही होती है, वो कम हो जाती है तो ये है apple cider vinegar के फाइदे अब दोस्तों market में तो बहुत से apple cider vinegar है, तो कौन सा apple cider vinegar खरीदे जो 100% organic apple cider vinegar हो और जिसका price भी कम हो ऐसे ही product की तलास में मुझे एक ऐसा ही बहुत ही अच्छा और 100% organic ACV मिला है, जो हर किसी के लिए एकदम offerable है, जिसका price भी एकदम कम है, तो मैं आपके साथ वो सेर कर रहा हूँ तो ये है वो apple cider vinegar जो की हिमाले organic apple का इस्तमाल करके बनाया गया है जो organic ACV है, जो mother के साथ आता है, जो की 100% rare unfiltered organic ACV है, जो blossom का product है blossom एक revolutionary company है, जो की certified natural और organic products एकदम offerable price में sell करती है दोस्तों इनके सारे product जो मैंने आज तक देखे हैं, वो low price and high quality की रहते हैं वही मैं इसके apple cider vinegar की बात करूँ, तो इसका ये 250 ml का bottle है जिसका price आप यहाँ देख सकते हैं, स्रिफ 195 रूपीस है दोस्तों मैंने खुदने भी research की है, 195 रूपीस में organic apple cider vinegar पूरे market में मुझे तो कहीं available नहीं हुआ दोस्तों ये इतने कम दाम में और इतनी अच्छी quality का product आपको मिल रहा है जिसे आज ही order कर लिजिए, ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा beneficial होने वाला है इसे आप www.blosom.in से online order कर सकते हैं जिसका link मैं वीडियो के description में दे दूँगा जहां से आप इसे आसानी से buy कर सकते हैं दोस्तों मुझे पता है आप में से बहुत से लोग इसे try करने की सोचते हैं लेकिन market में जो organic ACV का high price है उसे देखते हुए आप इसे buy नहीं करते लेकिन blossom का यही product आपको सिर्फ 195 रुपीस में मिल रहा है जो मेरे हिसाब से market में मिलने वाले सभी organic apple cider vinegar से बहुत ही ज़्यादा कम है अब ये तो होई इसके price की बात अब मैं इसको use करने का तरीका भी आपको बता देता हूँ दोस्तो आज का ये वीडियो थोड़ा लंबा होने वाला है आगे मैं आपको इसके और भी बहुत से फाइदों के बारे में बताने वाला हूँ तो बीना वीडियो को skip किये इस वीडियो को पुरा end तक देखे आज मैं ACV की complete जनकारी आपके साथ share करने वाला हूँ दोस्तो जयारतर लोग जो Apple Cider Vinegar का regular प्रयोक करते हैं जिने इसके benefit के बारे में पता है वो इसे एक से चार बार इस्तिमाल करते हैं एक बार सुबो उटने के बाद और एक बार दोनों मिल्स के पहले याने की तीन बार लेकिन सबसे जन्दा फाइदा मैंने पाया है पिछले छे महीने के इस्तिमाल में वो होता है सुबो उटते से ही दोस्तो ध्यान रहे Apple Cider Vinegar को कभी भी directly ना लिया जाए उसको लेने का best तरीका है एक से दो चमच एक गिलास पानी में mix किया जाए फिर लिया जाए otherwise उसका टेस्ट बहुत ही strong होता है आपको बिलकुल भी अच्छा नहीं लगेगा दोस्तो वही मैं मेरी बात करूँ तो जब मैं सुबो उटता हूँ तो मेरा तरीका अलग रेता है इसे लेने का सब अपने अपने सौत के हिसाब से Apple Cider Vinegar को ले सकते है पानी के साथ तो मेरा जो तरीका है वो यह है कि मैं हलका सा अद्रक का जूस मिलाता हूँ अद्रक का जूस कोई भी निकाल सकता है उसको ग्रेट करके स्क्वीज करके जो जूस निकलता है उसको एड़ कर दीजिए तो एक से दो चमच Apple Cider Vinegar को एक ग्लस हलके गर्म पानी में मिला के उसमें आदा चमच अद्रक का जूस एक चमच आदे निम्बू का जूस और आदा चमच हनी भी मिला लीजिए बस यही मेरा morning drink है लेकिन आप यह सब नहीं करना चाहते तो एकदम आसान तरीके से लेना है तो आप सीधा एक से दो चमच Apple Cider Vinegar एक ग्लस पानी में मिला के दिन में एक से चार बार तक ले सकते हैं अगर आपको ज्यादा फाइदा चाहिए तो एक से दो चमच पानी में मिला करके दोनों मिल से पहले सोने से पहले और सुबह उठते ही ले लीजिए इससे आपको काफी फाइदा मिलेगा दोस्तो इसके रोजाना के इस्तिमाल से weight reduce होता है, fat burn होता है, cholesterol की problem solve होती है, बज़न भहुत हद तक कम हो जाता है, यह weight loss में चमतकारिक रूप से काम करता है जिसका इस्तिमाल जायातर लोग weight loss करने में करते हैं इतना ही नहीं ये acidity से relief करता है, blood sugar की problem को solve करता है, इसको आप skincare के लिए इस्तिमाल कर सकते हैं, इसके इस्तिमाल से चेरे पर acne pimples के problem solve हो जाती है, आप इस ACV का इस्तिमाल face wash करने के लिए भी कर सकते हैं, एक bottle में थोड़ा सा पानी भर कर उसमें एक से दो चमच इस ACV को मिला और डेली इससे चेरे को धोएं, ऐसा करने से चेरे पर रहे दाग धबे जाईयों की problem solve हो जाती है, और चेहरा एकदम दमक उठता है, इसके अलमा मालों की समस्या में भी इसका इस्तिमाल कर सकते हैं, दोस्तों ये blossom का apple cider vinegar सिर्फ मोटा पे में ही नहीं, बलकि बहुत सी health related problem म में भी work करता है, इसके और भी भहुत से फाइदे हैं, लेकिन वो सब मैं आज नहीं share कर पाऊंगा, वरना वीडियो बहुत ही ज्यादा लंबा हो जाएगा, अगर आपको इसके और भी फाइदों के बारे में जानना है, तो मुझे नीचे comment में बता देना, मैं दूसरा 25 रूपीज है, लिंक इन दे डिस्क्रिप्शन, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, तो इस वीडियो को लाइक करें, अगर आपको ये वीडियो अच्छी नहीं लगी है, तो दिसलाइक करें, थेंक यू झाल झाल झाल